हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का Awadh Academy के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए 50 science के क्वेश्चंस लेकर आए हुए हैं, जिसमें आप लोग अगर अंतिम तक जुड़े रहेंगे तो आपको विज्ञान के एक से बढ़कर एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में आपको जानकारी प्राप्त होगी। चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर हमारा पहला क्वेश्चन, क्रोमोसोम कहाँ पाए जाते हैं? जी हाँ, क्रोमोसोम कहाँ पाए जाते हैं? ए माइटोकॉन्ड्रिया, बी गोल्जी काय, सी कोशिका झिल्ली और डी न्यूक्लियस। जल्दी बताएं। जी हाँ, जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए अपने। जी हाँ, क्रोमोसोम कहाँ पाए जाते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी काय, कोशिका झिल्ली, न्यूक्लियस। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी आपका हो जाएगा, न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जीव कशेरुकी नहीं है? जी हाँ, कौन सा जीव कशेरुकी नहीं है? ए छिपकली, बी मछली, सी मेढक और डी केचुआ। जल्दी बताएं। बिल्कुल, कौन सा जीव कशेरुकी नहीं है? छिपकली, मछली, मेढक, केचुआ। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी केचुआ। केचुआ जो है कशेरुकी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त अल्पता अर्थात एनीमिया किसके अभाव के कारण होता है? A protein, B vitamin A, C vitamin C और डी फोलिक एसिड। जल्दी बताइए, रक्त अल्पता किसके कारण होती है? जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी फोलिक एसिड की कमी के कारण रक्त अल्पता होती है, जिसे एनीमिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव पुर-, मानव पुरुषों में किस प्रकार के लिंग क्रोमोसोम होते हैं? जी हाँ, मानव पुरुष में किस प्रकार के लिंग क्रोमोसोम होते हैं? A X Y, B Y Y, C X X, D इनमें से कोई नहीं। जी हाँ, बिल्कुल, पुरुष क्रोमोसोम कौन सा है? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए एक्स वाई जो है ये पुरुष क्रोमोसोम है, और ये जो यक्स, यक्स क्रोमोसोम है ये कौन सा है? फीमेल क्रोमोसोम है, अर्थात महिला, महिला क्रोमोसोम है, ठीक है, महिलाओं में पाया जाता है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपका, किस मनुष्य के मूत्र में अपशिष्ट उत्पाद के, किसी मनुष्य के मूत्र में अपशिष्ट उत्पाद के रूप में पाया जाता है? A ammonium, B uric acid, C protein और डी यूरिया। जी हाँ, किसी मनुष्य के मूत्र में अवशिष्ट पदार्थ उत्पाद के रूप में पाया जाता है, क्या पाया जाता है? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी यूरिया, ठीक है, यूरिया पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पादप कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? जी हाँ, पादप कोशिका भित्ति किसके ब-, किससे बनी होती है? ए सेल्यूलोज और पेक्टिन, बी केवल पेक्टिन, सी मुरेन और डी काइटिन। जल्दी जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए सेल्यूलोज और पेक्टिन से बनी होती है कोशिका भित्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त ए बी रक्त समूह का दाता इनमें से किस रक्त समूह के प्राप्तकर्ता को रक्त दे सकता है? जी हाँ, ए बी जो रक्त वाला व्यक्ति जो है किस समूह के प्राप्तकर्ता को रक्त दे सकता है? ऑप्शन ए, ए बी रक्त समूह, ए बी रक्त समूह और ओ रक्त समूह। क्या हो जाएगा जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन सी, केवल ए बी जो है ए बी को ही दे सकता है और किसी को नहीं दे सकता है। ठीक है, और जो आप लोग बता दीजिए यूनिवर्सल डोनर कौन है, कौन सा है, ऐसा रक्तदाता कौन सा है जो सभी को दे दे, दे सकता है? अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Okay, next question, vitamin C की कमी से कौन सा रोग होता है? जी हाँ, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? A rickets, B beri beri, C scurvy और डी नाइट ब्लाइंडनेस। जल्दी जल्दी बताएं। बिल्कुल सही जवाब option C scurvy. Vitamin C की कमी से स्कर्वी रोग होता है। और विटामिन सी का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? आंवला है। ठीक है, आंवला है। और हाँ, आप लोग ये बताइए कि आंवला कहाँ पर आंवला सर्वाधिक पाया जाता है? इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, आंवला सर्वाधिक कहाँ पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक अंतरकोशीय प्रसार के लिए विरल रूप में संचारित होता है। अधिक अंतरकोशीय प्रसार के लिए विरल रूप में संचारित होता है। ए स्केलेर, स्केलेर स्क्लेरेनकाइमा, बी फ्लोएम, सी कोलेनकाइमा और डी पैरेन्काइमा। जल्दी जल्दी बताइए। अधिक अंतरकोशीय प्रसार के लिए विरल रूप से संचारित होता है स्क्लेरेनकाइमा, फ्लोएम काइमा, कोलेनकाइमा और पैरेन्काइमा। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन डी हो जाएगा पैरेन्काइमा। अधिकांश अंतरकोशीय प्रसार के प्रकाश के लिए विरल रूप से पैरेन्काइमा संचारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जीव मिट्टी के उर्वरकता को बनाए रखता है? जी हाँ, मिट्टी की उर्वरकता को कौन सा जीव बनाए रखता है? ए केचुआ, बी बैक्टीरिया, सी फंजाई और डी चूहा। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए केचुआ। केचुआ मिट्टी को उर्वरता को बनाए रखता है, इसे किसान का मित्र भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस समूह के सभी प्राणी जलीय होते हैं? किस समूह के सभी प्राणी जलीय होते हैं? मैलो, मैमेलिया, सरीसृप, एम्फीबिया, पीसीज। जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही, पीसीज। पीसीज समूह के सभी प्राणी जलीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है? जी हाँ, ग्रुप ए वाले रक्त, ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है? ऑप्शन ए, ए तथा O group, option B, B तथा O group, option C A B group, option D B group. जल्दी बताइए।
बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, ए तथा ओ ग्रुप। ठीक है, ए तथा ओ ग्रुप दिया जा सकता है। अभी आप लोगों से पूछा था इसके पहले, तो जान लीजिए कि ओ ब्लड ग्रुप जो है आपका यूनिवर्सल डोनर है, वो सबको दे सकता है लेकिन वो सबसे ले नहीं सकता। ठीक है, और ए बी सबसे ले सकता है, वो सबको दे नहीं सकता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवित जीवाश्म है। जी हाँ, जीवित जीवाश्म के रूप में किसे जाना जाता है? ए सैलाकन्या, बी लेवियो, सी डायनेक्टीज और डी एक्सोसीट्स। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही, ऑप्शन ए सैलाकन्या जीवित जीवाश्म के रूप में इसे जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊतकों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को क्या कहते हैं? ऊतकों के अध्ययन संबंधित विज्ञान को क्या कहते हैं? A cytology, B morphology, C histology और डी एनाटॉमी। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन सी हिस्टोलॉजी कहते हैं। ऊतकों के अध्ययन संबंधित अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, युग्मन और प्रतिकर्षण किसकी दो अवस्थाएं हैं? युग्मन और प्रतिकर्षण किसकी दो अवस्थाएं हैं? ए व्यतसिका या कयग्जमा, बी उत्परिवर्तन, सी संलग्नता और डी विनिमय। जल्दी जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी संलग्नता। युग्मन और प्रतिकर्षण संलग्नता की दो अवस्थाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्वचा का रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? जी हाँ, आपका स्किन जो होता है, स्किन का रंग किसके कारण होता है? A renin, B mesotocin, C metatorin और डी मेलेनिन। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, मेलेनिन के कारण त्वचा रंगीन होती है, त्वचा का रंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों को अपना पोषण मुख्यतः इनमें से किससे प्राप्त होता है? पौधों को अपना पोषण मुख्यतः इनमें से किससे प्राप्त होता है? ए क्लोरोफिल, बी मिट्टी, सी प्रकाश और डी वायुमंडल। जल्दी जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन बी मिट्टी से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा होता है? जी हाँ, पित्त कहाँ पर पैदा होता है? ए यकृत, बी आमाशय, सी अग्नाशय, डी ग्रहणी। जल्दी बता दीजिए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा आपका, यकृत। पित्त जो है यकृत से पैदा होता है, अर्थात यकृत से इसका स्राव होता है और जाके पित्ताशय की थैली में एकत्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वसन में कौन सी गैस निष्कासित होती है? जी हाँ, श्वसन क्रिया के दौरान कौन सी गैस निष्कासित होती है? A oxygen, B carbon dioxide, C nitrogen, D कोई नहीं। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड। जब हम श्वसन क्रिया करते हैं तो उस समय कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं और ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अणु शर्करा से बनने वाले एटीपी की संख्या कितनी है? एक अणु शर्करा से बनने वाले एटीपी की संख्या कितनी है? ए दो, बी चौंतीस, सी छत्तीस, डी अड़तीस। जल्दी बताएं। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी अड़तीस है, अड़तीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतु विज्ञान किसका अध्ययन है? जंतु विज्ञान किसका अध्ययन है? ए ऊर्जा का, बी विषाणुओं का, सी फलों का, डी जानवरों का। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए, किसका अध्ययन है? बिल्कुल सही, जानवरों का। जंतु विज्ञान में जानवरों का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मानव युग्मज और एक मानव शुक्राणु में गुणसूत्रों की संख्या का अनुपात क्या होता है? जी हाँ, मानव युग्मज और मानव शुक्राणु में गुणसूत्रों की संख्या का अनुपात कितना होता है? जल्दी जल्दी दीजिए। ए दो अनुपात एक, बी तीन अनुपात एक, सी एक अनुपात तीन और डी एक अनुपात दो। जल्दी बताएं। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, दो अनुपात एक के अनुपात में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंख की रेटिना में बिना सम, बिना संवेदी कोशिका वाले क्षेत्र को कहा जाता है। जी हाँ, आंख के रेटिना में बिना संवेदी कोशिका वाले क्षेत्र को कहा जाता है। A iris, B blind spot, C cornea, D dark spot. जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, ब्लाइंड स्पॉट। आंख की रेटिना के में बिना संवेदी कोशिका वाले क्षेत्र को ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक, एक मौन क्षेत्र में दिन में दिन के समय शोर का अनुमेय स्तर है? जी हाँ, एक मौन क्षेत्र में दिन के समय शोर का एक अनुमेय स्तर है। ए पचास डेसिबल, बी साठ डेसिबल, सी पैंसठ डेसिबल और डी पचहत्तर डेसिबल। जल्दी बताएं। बिल्कुल सही, ऑप्शन ए पचास डेसिबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयोडीन का टिंचर ताज़ा घावों के लिए एक एंटीसेप्टिक है। वह आयोडीन का एक तनु विलयन है, इसमें क्या नहीं होता? ए पानी, B acetone, C alcohol, D potassium iodide. जल्दी जल्दी बताइए क्या नहीं होता? बिल्कुल सही, एसीटोन। एसीटोन जो है इसमें नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मृतोपजीवी कवक है? जी हाँ, मृतोप-, मृतोपजीवी कवक है। ए शैवाल, बी पेनिसिलिन, डी कस्कुटा, डी फीताकृमि। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत अच्छा। आपका हो जाएगा बी, पेनिसिलिन जो है मृतोपजीवी कवक है। ठीक है, या क-, पेनिसिलिन जो होता है कवक से बनता है, आँख, आँख की बीमारी के लिए उपयोग में लाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बीटा कैरोटीन से विटामिन ए का संश्लेषण कहाँ होता है? जी हाँ, बीटा कैरोटीन से विटामिन ए का संश्लेषण कहाँ होता है? ए त्वचा, बी रक्त, सी वृक्क और डी यकृत। जल्दी बताइए कहाँ पर होता है? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी यकृत में बीटा कैरोटीन का विटामिन ए का संश्लेषण यकृत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सारणी में तीसरे आवर्त में डॉट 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 धातु होती है। जी हाँ, तीसरे आवर्त में धातु होती है। ए दो, बी आठ, सी तीन और डी एक। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन सी तीन धातुएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस तत्व के के कक्षा में दो और यम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं? जी हाँ, किस तत्व के के कक्षा में दो और यम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं? A beryllium, B lithium, C boron और डी मैग्नीशियम। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन डी हो जाएगा मैग्नीशियम। मैग्नीशियम के के कक्षा में दो यम दो और यम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डोलोमाइट निम्नलिखित में से किस धातु का ऐसे अयस्क है? जी हाँ, डोलोमाइट किसका अयस्क है? A strontium, B potassium, C aluminium, D calcium. जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा कैल्शियम। डोलोमाइट जो है कैल्शियम का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पायरोलुसाइट किसका अयस्क है? पायरोलुसाइट किसका अयस्क है? A manganese, B chromium, C titanium, D uranium. जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन ए हो जाएगा पायरो पायरोलुसाइट जो है मैग्नीज का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंडल ने किस आधार पर युग्मजो युग्मकों को शुद्धता का नियम दिया? जी हाँ, किस आधार पर युग्मकों को शुद्धता का नियम दिया? ए पश्च संस्करण अर्थात बैक क्रॉस, बी द्विसंकरण द्विसंकर संस्करण अर्थात di hybrid hybrid cross, option C परीक्षण संस्करण अर्थात टेस्ट क्रॉस, ऑप्शन डी एक संकर संकरण अर्थात मोनोहाइब्रिड क्रॉस। जल्दी जल्दी बताइए क्या किस आधार पर युग्मकों का शुद्धता का नियम दिया था? बिल्कुल सही, ऑप्शन डी एक संकर संकरण के द्वारा अर्थात मोनोहाइब्रिड क्रॉस के द्वारा जो है युग्मकों की शुद्धता का नियम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न किस रुधिर समूह के व्यक्ति को सर्वाधिक दाता कहते हैं? जी हाँ, कौन सा रुधिर रक्त समूह है जो यूनिवर्सल डोनर रक्तदाता कहलाता है? Option A A B, option B B समूह, option C A, option D O. कौन सा रक्त समूह है जो देता है? बिल्कुल सही, ऑप्शन डी ओ। ओ रक्त समूह जो है वो सबको खून दे सकता है, ठीक है, और ए बी जो है सबसे ले सकता है, लेकिन ओ सबको दे सकता है, सबसे ले नहीं सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए का प्रमुख कार्य क्या है? डीएनए का प्रमुख कार्य क्या है? ए प्रोटीन संश्लेषण, बी कोशिकीय श्वसन, डी सी अनुवांशिक क्रियाओं का संचलन और डी कोशिकीय परिवहन। जल्दी जल्दी बताइए उत्तर। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी अनुवांशिक क्रिया का संचलन करना जो है डीएनए का कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटीन के अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद रहता है? जी हाँ, प्रोटीन के अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद होता है? A insulin, B pepsin, C rennin और डी एमिलेस। जल्दी जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा एमलेस। एमलेस जो है प्रोटोजोआ के अलावा एमलेस एंजाइम जो है सभी प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, योग्यतम की उत्तरजीविता अर्थात सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट को किसने अपने क्रम विकास के सिद्धांत में पेश किया था? A Lamarck, B Hugo de Vries, C Darwin और डी मेंडल। जल्दी जल्दी बताइए। योग्यतम की उत्तरजीविता अर्थात सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट को किसने अपने विकास के सिद्धांत में पेश किया था? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, डार्विन ने, डार्विन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों को अपना पोषण मुख्यतः मुख्यतः इनमें से किससे प्राप्त होता है? जी हाँ, पौधों को अपना पोषण किससे प्राप्त होता है? ए क्लोरोफिल, बी मिट्टी, सी प्रकाश और डी वायुमंडल। किससे प्राप्त होता है? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी मिट्टी से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पंछियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जी हाँ, पंछियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? A entomology, B ornithology, C herpetology और डी बर्डोलॉजी। जल्दी जल्दी बताइए क्या कहते हैं? बिल्कुल सही, ऑर्निथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी में जो है पंछियों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पशुओं को ग्रीष्मकालीन निद्रा के तथ्य को क्या कहते हैं? पशुओं की ग्रीष्मकालीन निद्रा के तथ्य को क्या कहते हैं? A salivation, B hibernation, C इनमें से कोई नहीं और डी एस्टिवेशन। जल्दी जल्दी बताइए। बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी एस्टिवेशन कहते हैं। ओके, पशुओं की ग्रीष्मकालीन निद्रा को एस्टिवेशन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटीन के निर्माण के में आधारभूत इकाई क्या है? प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई क्या है? A amino acid, B DNA, C RNA, D nitrogen. जल्दी बताइए। बिल्कुल सही, अमीनो एसिड है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अनुवांशिक किससे संबंधित है? अनुवांशिक किससे संबंधित है? अनुवांशिकता से, बी पाचन तंत्र से, सी रक्तचाप से और डी श्वसन तंत्र से। जल्दी जल्दी बताइए। ओके, अनुवांशिकता से। अनुवांशिक जो जो है अनुवांशिकता से संबंधित है। भाई आप लोगों के लिए इतना वीडियो लेकर लेकर आए हैं तो कम से कम एक लाइक तो लाइक तो बनता ही है, एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिए। चलिए अपने क्वेश्चन अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन रंध्रों के बंद होने और पत्तियों के गिरने में मदद करता है? जी हाँ, रंध्रों के बंद होने और पत्तियों के गिरने में कौन मदद करता है? A gibberellin, B cytokinins, C auxin और डी एसिस एसिस्किक एसिड। जल्दी जल्दी बताइए इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, एसिस्किक एसिड। एसिस्किक अम्ल जो है रंध्रों को बंद होने और पत्तियों को गिरने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पालक पर्ण में भारी मात्रा में होता है। पालक पर्ण अर्थात पालक की पत्तियों में भारी मात्रा में पाया जाता है। ए कैरोटीन, बी लौह, C vitamin A, D calcium. जल्दी जल्दी बताइए क्या पाया जाता है पालक में सबसे ज़्यादा? बिल्कुल सही, ऑप्शन बी लौह, आयरन पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से मानव के लिए सामान्य रुधिर चाप किससे माना जाता है? जी हाँ, मनुष्य के लिए सामान्य रुधिर चाप किसे माना जाता है? एक सौ बीस बटे अस्सी, बी एक सौ चालीस बटे अस्सी, सी एक सौ चालीस बटे नब्बे, डी एक सौ बीस बटे नब्बे। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही, ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ बीस बटे अस्सी, अर्थात हाईएस्ट एक सौ बीस, न्यूनतम अस्सी होना चाहिए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस रोग से पीड़ित लोगों को इंसुलिन के दिया जाता है? जी हाँ, किस बीमारी से पीड़ित लोगों को इंसुलिन का इंजेक्शन दिया जाता है? A polio, B cancer, C तपेदिक और डी मधुमेह। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी, मधुमेह से पीड़ित रो, रोगी को इंसुलिन का इंजेक्शन देते हैं। ठीक है, next question, pupil dot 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 एक हिस्सा है मानव नाक का, मानव मस्तिष्क का, मानव नेत्र का, मानव कान का। जल्दी बताएं, प्यूपिल किसका हिस्सा है? बिल्कुल सही, मानव नेत्र का। मानव नेत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है प्यूपिल। नेक्स्ट क्वेश्चन, biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? जी हाँ, biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? A Lamarck, B Darwin, C Mendel, D अरस्तु। जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए लैमार्क ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? जी हाँ, एंटोलो एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन? मत्स्यों का, सरीसृपों का, स्तनधारियों का, कीटों का। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में कौन सा हिस्सा टाइफाइड टाइफाइड से प्रभावित होता है? मानव शरीर में कौन सा हिस्सा टाइफाइड से प्रभावित? ए यकृत, बी अग्नाशय, सी मेरुरज्जु और मस्तिष्क, डी आंत। जल्दी बताइए कौन सा होता है? बिल्कुल सही, ऑप्शन डी हो जाएगा, आंत जो है टाइफाइड से प्रभावित होता है। मानव शरीर की जो आंत होती है टाइफाइड रोग में सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलिसा निम्नलिखित में से क्या है? जी हाँ, एलिसा क्या है? ये जिस केंद्र जिस केंद्र में पहले एड्स का पता चलता है, बी एड्स का पता के लिए एक जांच, सी सबसे पहले जिसका एड्स से मृत्यु हुई हो, और डी वायरस जो एड्स का कारण बनता है। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। जी हाँ, एड्स का पता लगाने के लिए एलिसा परीक्षण किया जाता है। ठीक है, एलिसा परीक्षण जो है एड्स की जांच के लिए किया जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लोगों में शेयर कर दीजिए।